वेलकम सभी छात्रों को राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद की ओर से स्वागत है। आज हम क्लास एट एवं नाइन के छात्रों के लिए जो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए विशेष प्रकार के क्वेश्चंस को हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो आप let A and B be positive real numbers and a root a plus b root b is equal to 183 and a b root b plus b root a is equal to 182, then find the value of 9 बटा 5 divide into 1 a plus b। अब इसको देखिए हम लोगों को किस प्रकार से इस प्रश्न को सोल्व करना है। तो आप आइए, तो हम लोग एक काम करते हैं कि चूंकि रूट में है तो a का वैल्यू हम लोग p स्क्वायर मान लेते हैं और b का वैल्यू हम लोग q स्क्वायर मान लेते हैं। इसको सोल्व करने, चूंकि इरेशनल रूट्स के रूप में दिए हुए हैं तो इसको सहूलियत होगी आपको सोल्व करने के लिए। तो इसके बाद आगे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं, पहला a root a plus b root b is equal to 183। अब a का वैल्यू पुट करें आप, तो a का वैल्यू कितना है पी स्क्वायर, रूट ए का वैल्यू आपका अगर देंगे पी स्क्वायर तो वैल्यू कितना हो जाएगा इंटू पी हो गया, प्लस बी का वैल्यू आपका क्यू स्क्वायर है और बी का रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा क्यू हो जाएगा, दैट इज कितना आपका वैल्यू है 183। दिस इंप्लाइज आपका P Q plus Q Q is equal to 183। अगर हम इसको इक्वेशन वन माने, यानी a root a plus b root b is equal to 183 को इक्वेशन वन मानते हैं और a root b plus b root a को इक्वेशन 182 इक्वेशन हम लोग दो मानते हैं। तो इसके सोल्व करने के बाद जो आए इक्वेशन हम लोग इसको इसको तीन मानते हैं। तो P Q plus Q Q का वैल्यू हम लोगों ने फाइंड किया, क्या किया हुआ 183 आया। अब दूसरी इक्वेशन में फ्रॉम इक्वेशन टू, फ्रॉम इक्वेशन टू अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो क्या होता है ए रूट बी, ए का वैल्यू कितना है P square, a root b plus b root a is equal to 182 हो गया। दिस इंप्लाइज ए का वैल्यू कितना है पी स्क्वायर, तो पी स्क्वायर, अब रूट बी का वैल्यू क्यू स्क्वायर है तो वैल्यू इसका क्या हो जाएगा क्यू, बी का वैल्यू आपका क्यू स्क्वायर है तो क्यू स्क्वायर, रूट ए का वैल्यू देंगे तो आपका पी हो जाएगा is equal to 182। This implies P square Q plus Q square P this is equal to 182।
this is equal to P Q अगर हम लोग कॉमन लेते हैं तो P plus Q this equal to 182 आ गया। तो इक्वेशन तीन और इसको आप लोग हम लोग मान लेते हैं इक्वेशन फोर है। अब थ्री और फोर को सहारा लेकर कर करके हम लोगों को आगे बढ़ना है कि कैसे हम लोग वैल्यू निकालें। तो ए का वैल्यू दिया हुआ आपका है और बी का वैल्यू भी आपका क्यू स्क्वायर दिए हुए हैं। तो अब इससे हम लोग फाइंड करते हैं कि किस प्रकार से वैल्यू निकालें। अगर a प्लस बी लिखते हैं, इसका अर्थ हुआ क्या है आपका p square plus Q square हो गया, a का वैल्यू पी स्क्वायर। इसको अगर हम लोग सिंपल में तोड़ते हैं तो क्या होता है कि p प्लस क्यू का होल स्क्वायर और माइनस टू पी क्यू दे सकते हैं। ए आपका सिंपल फार्मूला है कि A square plus B square equal to P plus Q का whole square minus two A. अब देखिए क्या हम लोग को दिया हुआ है कि P प्लस क्यू कहाँ निकाले आपका P Q plus Q Q का वैल्यू 183 दिया हुआ है। अब हम लोग एक और फाइंड करते हैं इक्वेशन, इसको पांच माने हैं कि P Q plus Q Q का वैल्यू आपका 183, यानी P प्लस क्यू का अगर होल क्यू करते हैं तो P Q plus Q Q plus three P Q और P प्लस क्यू, इसके फार्मूले आपके होते हैं। सिंपल फार्मूला है, कोई बहुत बड़ी फार्मूला नहीं है। अब इसको अगर अगर हम आगे सोल्व करते हैं तो P Q plus Q Q का वैल्यू 183 आपका दिया हुआ है, 183 plus three into P Q plus P plus Q का वैल्यू दिया आपका दिया हुआ है कितना, 182 दिया हुआ है। तो that is equal to 183 और प्लस थ्री इंटू वन यानी थ्री मल्टीप्लाई टू, तीन दूनी छः हो गया, आठ तीन ही की चौबीस हो गया और तीन और दो फाइव फोर्टी सिक्स हो गया। अब दोनों को ऐड कर दीजिए, तो ऐड करने के बाद आपका वैल्यू कितना आ जाएगा, छः तीन नाइन हो गया और चार आठ बारह दो हो गया और पाँच एक छः एक सेवन, सेवन ट्वेंटी नाइन हो गया। यानी P प्लस अगर हम लोग Q का whole Q is equal to seven twenty nine है, दिस इंप्लाइज आप क्यूब रूट निकालेंगे तो सेवन ट्वेंटी नाइन का one by three that is आपका नाइन वैल्यू आएगा। तो हम लोगों ने क्या फाइंड किया कि P प्लस क्यू का वैल्यू भी हम लोग ज्ञात कर लिए कि P प्लस क्यू का वैल्यू कितना आपका आया, नाइन आ गया। इसको हम लोग पांच माने हैं, अब इसको हम लोग छह मानते हैं। तो सिंपल है कि हम लोगों को पता करना क्या क्या है।
कि अगर a plus B का वैल्यू ही मूल रूप से हमें निकालना है, we have to find the value of a plus b। अगर a plus B का वैल्यू आ गई तो हम लोग सॉल्यूशन निकल जाएगा। तो हम लोगों ने क्या फाइंड किया है कि अभी तक p plus q का वैल्यू, a plus B का वैल्यू फ्रॉम फाइव से देखेंगे तो p plus q का होल स्क्वायर और माइनस टू पी क्यू, तो p plus q का तो वैल्यू हम लोग नाइन लेकर के आ गए। अब केवल पी क्यू का वैल्यू हम लोग निकालना है कि पी क्यू का वैल्यू कितना होगा। तो हम लोग यहां आ जाते हैं। अब देखिए कि इस इक्वेशन में पी क्यू और p plus q is equal to one eighty two आपका दिया हुआ है। तो p plus q का वैल्यू नाइन निकालना है, तो p q into nine is equal to one eighty two हो गया। That is P Q का वैल्यू कितना हो गया, one eighty two divided by nine निकल गया। तो आपका सिंपल वैल्यू निकल गया कि पी क्यू का वैल्यू निकालिए। अब हम लोग आइए इक्वेशन पांच में आ जाइए। फ्रॉम इक्वेशन फाइव में आते हैं तो a plus b is equal to क्या आपका क्वेश्चन दिया हुआ है फाइव में, p plus Q का होल स्क्वायर और माइनस टू पी क्यू है। That is p plus q का वैल्यू तो हम लोग नाइन ज्ञात कर लिए हैं, यानी नाइन का होल स्क्वायर माइनस टू, और पी क्यू का वैल्यू यहां से हम लोग ज्ञात कर लें, मल्टीप्लीकेशन 182 डिवाइडेड बाई नाइन हो गया आपका। तो नाइन नाइन जा एट्टी वन माइनस थ्री सिक्सटी फोर और डिवाइडेड बाई नाइन हो गया। तो ये आपका value seven twenty nine minus three sixty four और divided by nine, that is आपका ए प्लस बी का वैल्यू आपका, इससे घटाएंगे तो नौ में चार गया पाँच, थ्री सिक्सटी फाइव और डिवाइडेड बाई नाइन, यानी ए प्लस बी का हम लोगों ने वैल्यू जो ज्ञात किया that is equal to three sixty five divided by nine. अब देखिए एकदम सिंपल हो गया कि three sixty nine divided by five। अब हम लोग ज्ञात करना क्या है कि नाइन बटा फाइव डिवाइड वन पड़े हैं, तो we have to find only the value of nine बटा five divided by, we find we find nine बटा फाइव इंटू ए प्लस बी। तो ए प्लस बी का value that is nine divided by five into three sixty five divided by nine हो गया। नाइन से नाइन आप कट गया, दैट इज आपका कितना आ गया, इससे देखें आप थ्री सिक्सटी फाइव और डिवाइडेड बाई फाइव हो गया। अब थ्री सिक्सटी फाइव में फाइव से डिवाइड कीजिएगा तो आसानी से आपको आंसर प्राप्त हो जाएगा। और पाँच सत्ते थ्री सिक्सटी फाइव में फाइव से डिवाइड कीजिए, सेवेंटी थ्री, यही आपका आंसर हुआ आपका। तो बहुत आसानी से जो इस अलजेब्रा का क्वेश्चन था काफ़ी थोड़ी सी डिफिकल्ट थी जो क्लास एट और नाइन के छात्र पढ़ रहे हैं, लेकिन उसके बाद जो जो सिंपल था, थोड़ी सी मेहनत करनी है। तो अब क्वेश्चन नंबर दो हम आपको बता रहे हैं, जो भी अलजेब्रा से ही प्रश्न है कि अगर टू पर पावर एक्स, थ्री पर पावर वाई, सिक्स पर पावर माइनस जेड हो, कोई अलजेब्राइक टर्म्स जो है, then find the value of one y x plus one बटा वाई डिवाइडेड प्लस वन वाई जेड का वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड करेंगे। अब इसका सॉल्यूशन हम करते हैं आपके सामने। टू पर power x is equal to three पर पावर वाई, सिक्स पर पावर माइनस जेड का वैल्यू हम लोग के मान लेते हैं। अब देखिए आप सभी छात्र जानते भी होंगे टू पर power x is equal to k, तो टू इज इक्वल टू के पर पावर वन बाई एक्स हो जाता है, ये फार्मूला है। उसके बाद दूसरी हम लोग बता रहे हैं कि थ्री पर पावर वाई सिमिलर के है, तो थ्री इज इक्वल टू के पर पावर वन बटा वाई हो जाएगा। तीसरी सिक्स पर power minus z is equal to k माने हैं, तो सिक्स इज इक्वल टू के पर पावर माइनस वन बटा जेड हो गया। अब देखिए एक दो और तीन, ये तीन इक्वेशन के आधार पर हम लोग देखते हैं क्या कि अगर वन और टू को मल्टीप्लाई करें, multiplying one and two been give it three part करते हैं, यानी two into three is equal to six अगर करते हैं तो टू का वैल्यू फ्रॉम वन के पर पावर वन बटा एक्स और थ्री इज इक्वल टू के पर पावर वन बटा वाई और सिक्स का वैल्यू हम लोग के पर पावर वन बटा जेड पुट करते हैं। From equation one two and three, ये तीनों इक्वेशंस की सहारा लेते हुए हम लोग इसको करते हैं। अब आप जानते हैं छात्र की अगर कोई भी सेम बेस हो तो बेस के ऊपर जो वैल्यू होते हैं वो ऐड हो जाते हैं, दैट इज वन बटा एक्स वन बटा वाई आपका ऐड हो जाएगा यहाँ, और के पर पावर माइनस वन बटा जेड। अब दोनों बेस आपका यहाँ बेस के यहाँ भी बेस के, दैट इज इक्वल टू हम लोग वन बटा एक्स प्लस वन बटा वाई दैट इज माइनस वन बटा जेड, दिस इंप्लाइज वन बटा एक्स प्लस वन बटा वाई प्लस वन बटा z is equal to zero. This is a simple question for the student of class eight and nine जो आसानी से इस प्रश्न को सोल्व कर सकते हैं। तो अब हम ज्योमेट्री के क्वेश्चंस पर आपके सामने एक प्रश्न लिख रहे हैं कि let O be the in centre of a triangle ABC and D be a point on the side BC such that OD is perpendicular to OP and if Angle BOD is equal to 15 degree, then find cone angle ABC. देखिए ABC एक ट्रायंगल आपको सामने दिया हुआ है, सिंपल ट्रायंगल है। वो क्या कहता है, इन सेंटर है। इन सेंटर की प्रॉपर्टीज आपको जानना होगा कि इन सेंटर किसको कहते हैं। एंगल को बाइसेक्ट करता है उसको इन सेंटर कहते हैं। डी एक पॉइंट हम लोग ले लिए हैं यहाँ, डी देखिए एक पॉइंट है, और डी कैसा पॉइंट है कि OD is perpendicular to BC, यानी O और D अगर लिए हैं वो क्या है, दैट इज परपेंडिकुलर, यानी यहाँ क्या है 90 डिग्री एंगल आपका है। परपेंडिकुलर का अर्थ ही होता है कि कोई भी एंगल वो 90 डिग्री। उसके बाद आपका क्या दिया हुआ है कोण BOD, यानी एंगल BOD या एंगल BOD, ये देखिए है आपका angle BOD is equal to 15 degree आपका दिया हुआ है। तो BOD ये एंगल आपका क्या दिया हुआ है, 15 डिग्री दिया हुआ है। तो कहता है वैल्यू कि find the value of A B C, यानी इस एंगल का वैल्यू कितना होगा इसको हमको फाइंड आउट करनी है। तो सिंपल है कि इन सेंटर जो होते हैं किसी भी एंगल्स में, किसी भी ट्रायंगल्स में, वो जो ओबी एंगल है उसको बाइसेक्ट करता है। तो सबसे पहले हम लोग we know that the the sum of the angles of a triangle is 180 degree. We have the sum of angles of a triangle is 180 degree, यानी तीनों एंगल का योग। अब हम लोग ट्रायंगल ट्रायंगल किसमें चल रहे हैं, BOD में चलते हैं, है ना। तो BOD में हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि angle BOD plus angle BDO plus angle OBD is equal to 180 degree, यानी BOD A angle, BDO BDO A angle और OBD A angle, ये तीनों का एंगल आपका 180 डिग्री होते हैं, जो हम लोग ट्रायंगल के परिमेय से जानते हैं, जो आपको। तो अब BOD यानी BOD angle कितना दिया हुआ है आपका 15 डिग्री दिया हुआ है, this means 50 degree plus BDO आपका 90 डिग्री दिए हुए हैं। एंगल OBD का हमको पता नहीं है कि कितने एंगल होंगे, तो ADD होंगे। This implies 90 plus 15 that is 1 0 and 5 degree plus angle OBD is equal to 180 degree हो गए। That is angle O B D, angle O B D है, ओ बी डी है, that is angle O B D is equal to 180 degree minus 105 degree, that is आपका कितना हो गया आपका 75 डिग्री। तो आपका ये एंगल पता चला गया कि को एंगल ओ बी डी का वैल्यू कितना आपका आ गया 75 डिग्री हो गया। अब आप जानते हैं और अगर नहीं जानते हैं तो आपको जानना चाहिए कि जब ओ इन सेंटर होते हैं तो एंगल जो बाइसेक्ट करता है वो बाइसेक्ट एंगल करते हैं, यानी ओ बी डी जो है ये अगर जितना एंगल होगा उतना ही एंगल आपका ये दोनों बाइसेक्ट होगा, यानी अल्फा अगर है तो ये भी अल्फा एंगल कहलाएगा, यानी दोनों सेम होते हैं। इसका अर्थ है कि अगर कोण एबीसी लिखे, यानी हमको फाइंड करना है क्या कि एंगल ए बी सी को फाइंड करना है, that is two into angle O B and D. O B D, O B D का वैल्यू हम 75 डिग्री निकाल चुके हैं पहले इस इक्वेशन में, दैट इज आपका 2 into 75 degree, that is 150 degree हो गया। यानी एंगल हम लोगों ने सिंपल और निकाले कि एंगल एबीसी 150 डिग्री आपका आंसर निकल गया। तो बहुत ही सिंपल ये जो क्वेश्चंस थे वो ज्योमेट्री से रिलेटेड थे। तो ज्योमेट्री का भी आप लोगों को ने हम लोगों को बताया कि ज्योमेट्री भी बहुत सिंपल होते हैं, केवल आपको तरीका जाननी चाहिए कि कैसे हम लोग इसको को और प्रश्न को समझने की जरूरत है। अब हम आगे जो है कुछ रेशियो प्रपोर्शन से हम प्रश्न आपके सामने कर रहे हैं। जो क्वेश्चन नंबर फोर है कि in a class the number of boys and girls are in the ratio four is to two. अगर किसी क्लास में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या चार अनुपात तीन है, यानी अगर एन लड़के माने या एन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मानते हैं तो इसका अर्थ क्या हो गया आपका कि four N and three N number of students हो जाएंगे, इन्हें क्लास हो गया। तो अगर फोर एन हो क्या हो गया, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे, तो नंबर ऑफ गर्ल्स कितने होंगे, number of students, number of boys in the class is equal to four N और number of girls in the class is three N. जो आपके और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितना दिया हुआ है, यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अगर हम लोग मान लेते हैं कि number of students in a class आपका एन दिया हुआ है, तो according to the ratio of four is to three we considers number of boys is four N and the number of girls in the class is three N. अब आगे बढ़िए, क्या कहता है, when eight boys and fourteen girls are absent, absents, यानी एट बॉयज अगर absent after absent after absent of eight boys in a class, in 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 a class, तो आपका कितना बच गया, आपका फोर एन माइनस एट आप ले गए। उसके बाद कहता है कितना, फोर्टीन गर्ल्स आ समय after absent of absent of fourteen girls in a class कितना आपका बच गया, थ्री एन, यानी नंबर ऑफ गर्ल्स कितना है, थ्री एन है, that is three n minus fourteen. तो ये दो इक्वेशंस आपका दिया हुआ है कि four n minus eight and three n minus eight. अब प्रश्न आगे बढ़िए, क्या है कि कि the number of boys is the square of the number of the girls, यानी प्रश्न के अनुसार according to the questions the number of boys, the number of boys according to questions, according to questions आपका दिया हुआ है कि the number of boys, the number of boys is equal to in a class is equal to a square of the number of girls, that is equal to a square of the number of girls, है ना, a square of the number. अब देखिए सिंपल आपका प्रश्न दिया हुआ है कि नंबर ऑफ बॉयज आपका कितना है, four n minus eight, four n और माइनस एट आपका हो गया, that is square of the girl. Girls कितने हैं, थ्री एन माइनस फोर्टीन का होल स्क्वायर। तो एक सिंपल आपका आ गया कि थ्री एन माइनस फोर का होल स्क्वायर, फोर्टीन का whole square, three n minus fourteen का whole square is equal to four n minus. अब इसको हम लोग ब्रेकअप करेंगे, that is four n minus eight is equal to nine n square और फोर्टीन थ्री जा चौथी बयालीस दूनी चौरासी, एट्टी फोर एन हो गया और वन नाइन्टी सिक्स आपका कैलकुलेशन करने के बाद है। अब इसको आगे हम लोग बढ़ते हैं, तो यहाँ ये आपका nine n square, nine s n square minus eighty four n और माइनस फोर एन इस साइड ला लाइए, minus four n plus one ninety six और plus eight is equal to zero. हम लोग इस इस साइड में राइट साइड में पूरे को ट्रांसफर कर लिया, nine square minus forty eighty four n minus four four n और one ninety six plus eight that is equal to nine n square और एट्टी एट एन आपका हो गया और two hundred and four is equal to zero. आप इसको इक्वेशन चाहें तो इसको वन मान लें, और इसको हम लोग टू मानते हैं। This is a quadratic equation in n. तो एन स्क्वायर का वैल्यू हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जानते हैं कि एन इज इक्वल टू क्या होता है, 88 माइनस बी। आप लोग अगर हम लोग चाहें डिस्क्राइब करने के लिए तो a x square plus b x plus c is equal to अगर कहीं जीरो दिया हुआ है, a x square plus b x, a x square plus b x plus c is equal to zero है, दिस इंप्लाइज एक्स का value minus b plus minus root over b square minus four a c divided by two a. ये फार्मूला आप लोग जानते हैं कि कैसे हम लोग करते हैं। तो 88 हो गया प्लस माइनस रूट ओवर 88 का whole square minus four into nine into two zero four और डिवाइडेड बाई टू इंटू नाइन आपका आ गया। दैट इज 88 हो गया प्लस माइनस रूट ओवर 88 का होल स्क्वायर अगर हम लोग करेंगे तो आप करके देखेंगे 7744 आ जाएगा और माइनस इस नौ चौ छत्तीस चौ चौवालीस यानी तिहत्तर सौ चौवालीस आपका इसकी वैल्यू आ जाएगी। This is equal to 18 आपका वैल्यू आ गया। दिस इंप्लाइज 88 प्लस माइनस, इसको अगर 774 करेंगे तो ये आपका 400 वैल्यू ऊपर का आएगा। अरे 400 का रूट लेंगे तो 20 आपका बच जाएगा, डिवाइडेड बाई 18 आपका हो गया। तो इससे आपका दो वैल्यू एन का निकला है 88 प्लस 20, तो इसको 88 plus 20 divided by 18 यानी 108 डिवाइडेड बाई 18 अगर करते हैं तो आपका 6 वैल्यू एक आपका आ गया। तो पहला वैल्यू आपका 6 हो गया और दूसरा वैल्यू अगर n का कर, याद करना चाहेंगे तो n is equal to 88 minus twenty यानी 60, 68 हो गया divided by 18 that is 34 by 9। देखिए ये जो है रेशनल नंबर का फॉर्म आ गया, 34 बाई फ्रैक्शनल पार्ट आ गया। तो हम लोग चूंकि नंबर ऑफ गर्ल्स और बॉयज जो होते हैं हमेशा नेचुरल नंबर में यानी इंटीजर्स में, पॉजिटिव इंटीजर्स में होते हैं, इस कारण n का केवल हम लोग 6 ही वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। अब हम लोग को ज्ञात करना है कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने इसमें हैं। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितना है, तो स्टूडेंट्स गर्ल्स के लिए 4n, बॉयज के लिए 4n प्लस 3n कर लेंगे आपका आंसर। तो हम लोग अब फाइनली फाइनली कैलकुलेट करेंगे कि total total find the number of total number of in the class, यानी total number of students is equal to four n plus three n, that is four into six plus three into six, यानी twenty four plus eighteen that is forty two आपका आंसर आपका प्राप्त हो गया। तो ये काफी सिंपल क्वेश्चन थे, फोर्टी टू आपका आंसर जो है प्राप्त हुआ है। तो that is answer is answer is forty two. तो सिंपल क्वेश्चन था कि इसके कैलकुलेशन में कहीं भारी डिफिकल्ट नहीं थी, वेरी सिंपल क्वेश्चंस। तो आप सभी बच्चे जितने भी छात्र एवं छात्राएं थे, आज जो है क्लास एट नाइन के लिए आप लोगों को बताया जो कई क्वेश्चंस ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए ज़्यादा उपयोगी हैं, आज जो रेगुलर क्लास कर रहे हैं उन लोगों के लिए। तो थैंक यू वेरी मच आज के कार्यक्रम में आप सभी का, और पुनः आगे पुनः आएंगे और कई क्वेश्चंस कुछ थ्योरी हम करेंगे इसमें। तो थैंक यू वेरी मच.